क्या कभी ईद कभी दीवाली के प्रडक्शन ने असीम रियाज संपर किया सलमान खान के भाई के रोल निभाने के लिए असीम रियाज के प्रशंसकों के लिए यह रोमान चक अबर है बिग बॉस 13 के प्रत्योगी को सल्मान खान के अगली फिल्म कभी ईद कभी दीवाली के लिए संपर किया गया है फिल्म कुथला अजित्की वीरम की हिंदी रीमेक कहा जाता है पूजा हे गड़े सल्मान के साथ प्रमुख महिला की भूमे काने भाने के लिए रेम पर उतरी है एक रिपोर्ट के अनुसार फिल्म स्पष्ट रूप से चार भाईयों की कहानी है और इसके लिए एक प्रमुख भावनात्मक हिंदू मुसलिम कौन है अब इसी एंटर्टेन्मेंट पोर्टल की एक ताजा रिपोर्ट में कहा गया है कि असीम को सल्मान खान के तीन भाईयों में से एक कभी इद कभी दीवाली में खेलने के लिए संपर किया गया है पोर्टल के मताबिक, सलमान खान अभिनीत फिल्म कभी कभी दीवाली में सलमान के भाई की भुमीका में तीन अन्य कलाकार होंगे असीम को भाईयों में से एक की भुमीकाने भाने की पेशकर्ष की गई है बिग बॉस तेरह में अपने अभिने के कारण असीम ने बड़े पैमाने पर लोकप्रियता हासिल की क्योंकि एक गयर अभिने फ्रिष्ट भूमी से आने वाली कभी इद कभी दीवाली के रूप में बलिवोर्ड की शुरुआत के रूप में असीम रियास के लिए एक बड़ी बात है